बक्सर की घटना जितनी निंदन ये है उतना ही मुख्य मंत्री नितीश कुमार जी का आम मानुविये चेहरा दर्शाती है आप सब लोगों ने देखा कि किस तरीके से पुलिस वो वीडियो सब ने देखा होगा पुलिस ने किस तरीके से घर में घुसकर किसान परिवार के लोगों को बरबरता से पीटने का काम किया ना बच्चो को बख्षा ना महिराओ को बख्षा और उसमें कोई उनसे पूछे की भाईया इनका कसूर क्या है आज मुक्क्य मंद्णी जी निकले है समाधान यात्रापर पहले बकसर का समाधान करे ना करें पहले किसानों का समाधान आज अगर किसाल मौजूदा सरकल रेट पर अगर अपना मुआफ़जा मांगता है जो उसका हक है जो उसका अधिकार है उस अधिकार से उसको वंचित किया जाता है और अपने हक अधिकार की मांग पर जिस तरीके से उनको उनके परिवार के सदस्यों को पीटा जाता है तक को उठा कर लेके जाया जाता है 18 साल से कम उमर वाले बच्चों को आप गिरफ्तार करते हैं महिलाओं के उपर आप लाठी चार्ज करते हैं मुख्य मंतरी नितीश कुमार ची जवाब देना वहिया समाधान क्या है इसका क्या समाधान है किसान अगर अपने हक अधिकार की म क्यान पर समाधान यात्रा निकालने जो मुख्य मंतरी निकले म करें पहले वह समस्या की जड़ स्वेम उंसे समाधान क्या पेक्षा रखना संभव नहीं है और यह बक्सर जैसी निंधनिया gattना क्यवाह लागता उधारन है इससे जादा शर्मनाक ब्यान और कोई नहीं होसकता कहना क्या चाहते हैं मुक्य मंद्री जी बताए ना किस मानसिक्ता से पिड़त हैं यह क्या सोच आं मुक्य मंद्री निदीश कुमार जी की क्या कहना चाहरे हैं कि भाईया पुर्ष और महिला में जिस तरीके का ये भेजबाव करके बताना चाहरे है मतलब तमाम तरीके के पुर्षों की मानसिक्ता को ये एक ऐसी ओची मानसिक्ता के साथ जोड़ना चाहते है कोई बात नहीं मुख्यमंत्री जी के अपनी निजी सोच हो सकती है पर आज की तारीक का युवा बिहारी युवा और बिहार के पुरुष भी उनकी सोच को सुन रहे हैं पिछले चुनाओं में भी उनकी सोच का जवाब बिहार की जनता ने दिया था आने वाले दुरुष भी तुरुष